आज हमारे यहाँ बहुत ही मज़ेदार बारिश हो रहा है। मौसम बहुत सुहाना और बहुत ही देखने में खूबसूरत मौसम हुआ है। बहुत अच्छा मौसम और बारिश खूब मज़े से हो रहा है। रातों दिन बारिश हो रहा है। तो इस मौसम में, मानसून के मौसम में आप अपने घर किस तरह के आ, कुछ खाने पे बनाते हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज हम अपने यहाँ बहुत ही अच्छा यूपी और बिहार के फेमस डिश बनाने वाले हैं। तो हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम भी अच्छे हैं। तो हम किचन में आ चुके हैं और हमें इस डिश को बनाने के लिए सबसे पहला काम करना है, हमें बैगन को पकाना है। तो देखिए हमारे, हम एक बैगन आपको दिखाएँ, पर हमने तीन बैगन को पकाने के लिए पहले से ही रख दिए थे। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, मेरा बैगन ना इतना परफेक्ट था और एकदम मुलायम था और गोल गोल बैगन जो होता है ना, उससे ये डिश बहुत ही मज़ेदार बन करके रेडी होता है। तो हमने क्या किए थे, बैगन को साफ़ करके चार भाग में कट कर लिए थे, मतलब एकदम अलग ना हो, एक ही में ज्वाइंट रहे। और उसके अंदर हमने हरी मिर्च और लहसुन अच्छे मात्रा में भर कर और सीक लगा दिए थे उसमें, ताकि जुड़ जाए, और उसे गैस पे पकाने के लिए रख दिए थे। और इधर हम कुछ तैयारियां कर लेते हैं। तो हमने चार छोटे छोटे साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और उसे भी थोड़ा सा चीरा लगा दिए हैं और उसे साइड में रख दिए हैं। और कुछ धनिया पत्ता को बारीक बारीक कट कर लेते हैं। धनिया पत्ता अच्छे से कट हो जाए तब हम जाके कुछ हरी मिर्च है उसे भी कट कर लेंगे। हरी मिर्च कट करने के बाद हम क्या करेंगे ना, इसकी एकदम अच्छे से तैयारियां करेंगे। और थोड़ा सा लहसुन हमने साइड में रख लिए हैं, उसे इसलिए रखे हैं ना कि आगे हमें इस लहसुन और हरी मिर्च का काम है। और इधर मेरा बैगन एकदम मज़ेदार पक चुका है, आप देख सकते हैं। बहुत ही पकाने में पाँच से सात मिनट में ही बैगन अच्छे से पक गया था, क्योंकि बैगन एकदम अच्छा था और बहुत बड़े साइज का नहीं था और मुलायम बैगन था। इसका बीज भी बहुत मतलब टाइट नहीं हुआ था। और इसी पे हम टमाटर को भी रख देंगे। और टमाटर थोड़ा कम मात्रा में है क्योंकि मेरे पास उतना ही टमाटर था। और ऑटोमेटिक मेरे पति बोले कि मतलब barish ke mausam me तो कुछ अच्छा बना दो। तो अब हम लेके आ गए हैं सत्तू। सत्तू आपको देख के समझ में आ ही गया होगा कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। यूपी और बिहार दोनों का फेमस ये डिश है, इसे कई नाम से जाना जाता है। मेरे यहाँ लिट्टी चोखा बोलते हैं और बहुत जगह बाटी चोखा बोला जाता है। तो मेरे यहाँ तो ज़्यादातर लोग लिट्टी चोखा ही बोलते हैं, घाटी बोलते हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, कुछ सत्तू ले लिए, उसे छान लिए हैं। छानने का ज़रूरत तो होता नहीं क्योंकि पैकेट वाला है, पर मुझे पता ना क्यों ना संतुष्टि नहीं होता है, तो इसलिए हमने छान लिए। और चार प्याज हमने बारीक बारीक चॉप कर लिए थे और अदरक और लहसुन और हरी मिर्च हमने दरदरा कूट लिए थे इसमें, क्योंकि इसी ये, मतलब दरदरा ही चाहिए। और ये अजवाइन, मंगरेल और जीरा तीनों चीज़ मिलाकर एक चम्मच है जिसे हमने हाथों से क्रश कर लिए थे और उसी सत्तू में डाल देंगे। अब हम थोड़ा सा डाल दिए हल्दी पाउडर और थोड़ा सा भरवा मिर्चा डाल दिए, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और एक नींबू हम इसमें निचोड़ लेंगे, नींबू को, नींबू एकदम अच्छे मात्रा में होना चाहिए। फिर हम इसमें नमक डाल देंगे। तो ये सब चीज़ हम आपको क्यों दिखा रहे हैं, इसलिए दिखा रहे हैं ना कि ये हमारे यहाँ का फेमस डिश है barish ke mausam me. तो मैं आप लोगों से यही शेयर कर रही हूँ क्योंकि हम इससे पहले बहुत बार ये वाली डिश बना चुके हैं, पर हर बार थोड़ा-थोड़ा अलग हो ही जाता है। तो अब हम धनिया पत्ता डाल दिए, थोड़ा सा इसमें दो चम्मच की जितना हम डाल देंगे सरसों का तेल, क्योंकि इस डिश में ना, इस सत्तू में सरसों का तेल ही टेस्ट देता है, इसके अलावा कोई और तेल ना डाले, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। और हाँ, आप लहसुन प्याज अगर नहीं खाते हो तो लहसुन प्याज आप हटा सकते हैं, छोड़ सकते हैं। और सभी को अच्छे से मिलाएंगे, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और ये ना एक टाइम बनाएंगे ना, दो टाइम एकदम मज़े से खाएंगे इस barish ke mausam me. मेरे यहाँ तो ऐसा ही होता है, हम डिनर में बनाते हैं तो सुबह नाश्ते का भी काम आ जाता है, सुबह दाल बना लेते हैं तो ये सारी चीज़ मिलाकर थोड़ा सा चख लिए हैं। हम अपने बेटी को दे रहे थे ना तो बोली मम्मी मुझे समझ में नहीं आता है। तो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सत्तू तैयार हुआ था। और उसे हम साइड में रख देंगे और इधर आटा लगा लेंगे। आटा अपने फैमिली के हिसाब से ही हम सब कुछ रेडी कर रहे हैं। तो ये चीज़ सभी के यहाँ बनता है, पर अलग-अलग तरीके से बनता है। तो ये मेरे घर का तरीका है, हम इसी तरीके से बनाते हैं। तो आटा हम ले लिए, उसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और दो से तीन पिंच के जितना हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और दो ही चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। आप देसी घी भी डाल सकते हैं, रिफाइन ऑयल भी डाल सकते हैं, पर सरसों तेल इसमें ना डालें, नहीं तो इसे टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और सभी को अच्छे से मिलाएंगे। नमक भी बहुत ज़्यादा नहीं पड़ता है, थोड़ा ही पड़ता है। और इसे गूँथ लेंगे हम, एकदम सख्त डो लगाएंगे, ज़्यादा एक मुलायम नहीं होना चाहिए, सख्त होना चाहिए, तभी जाके इसका अच्छा से बन करके रेडी होता है। तो आटा तो हमने अच्छे से लगा लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इस जो सूखा आटा रख लेंगे और इसे ढककर साइड में रख देते हैं। अब चलते हैं हम चोखा बनाने के लिए। तो ये देखिए बैगन हमने जो चार फाक किए थे ना, इसके अंदर देखिए कितना सारा लहसुन और हरी मिर्च हमने रखे हैं। इससे ना भरता बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। आप एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। और लहसुन और जो हरी मिर्च है ना, अच्छे से पक भी जाता है, तो इससे बहुत सोना सोना खुशबू आने लगता है। तो इसलिए आप इसे उसमें लगाकर बनाइए कभी, पर आप, आप मुझे ज़रूर बताइएगा, काफ़ी टेस्टी होता है।
और मेरा डिश किस किस को काफ़ी पसंद आता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे ना, टमाटर को भी छील लिए हैं, बैगन को भी छील लिए हैं और आलू हमने बॉयल करने के लिए रख दिए हैं, बॉयल हो चुका है। और इधर हम हरी मिर्च और लहसुन को खलमट में कूट लेंगे। ये खलमट हमने ख़रीदे हैं दिल्ली से, बहुत ही मस्त है, इसमें बहुत अच्छा से कूट जाता है, मुझे काफ़ी पसंद आया है। तो आप भी लेना चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं। और अच्छे से उसे कूट कर निकाल दिए हैं। और इधर आलू हमने छील करके रख लिए थे, छः से सात आलू है। ये चोखा अपने फैमिली के हिसाब से ही बना रहे हैं, करीब चार से पाँच लोगों के जितना ये तैयारियाँ कर रहे हैं। पर हम ना जो लिट्टी है दो टाइम खाएंगे, दो टाइम में ही ख़त्म होगा वो। और हम टमाटर और बैगन सभी को डाल देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे नमक और जो लहसुन अदरक हमने कूट के रखे थे ना उसे भी हम इसमें डाल दिए हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और एक चम्मच के जितना आमचूर पाउडर डाल देंगे, इसलिए कि टमाटर थोड़ा कम था और चोखा में ना थोड़ा सा खट्टापन होना अच्छा लगता है, टेस्ट बढ़िया देता है। और छोटे चम्मच से एक चम्मच भर के हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे। कच्चा तेल से ही भरता बहुत अच्छा बन कर के रेडी होता है। और बहुत ही अच्छे मात्रा में हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता। और हाँ, आपको हम याद दिला दूँ कि अगर मेरा रेसिपी आपको थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो please like share and comment ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके चैनल पे सबसे पहले जाए। और किस किस को पसंद आता है वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये हमने ले लिए हैं तंदूर सेकने वाला है, तंदूर कुकर के नाम से हम लोग जाना जाता है। और इस, इसे आप लोग क्या बोलते हैं मुझे ये भी बताइएगा ज़रूर। इसे हमने गैस पे रख दिए हैं गर्म होने के लिए ढक्कन लगा करके। और इधर हम जो सत्तू बना करके रखे हैं ना उसे हम अब आटा में फिल कर लेंगे। तो हमारा फिल करने का तरीका थोड़ा थोड़ा सा अधिक हो, अलग होता है। और हम जो फिल करते हैं ना दोनों पार्ट का जो आटा होता है ना एकदम बराबर मात्रा में होता है, क्योंकि जो हम ऊपर जो एक्स्ट्रा होता है ना उसे हम कट करके निकाल लेते हैं, उसमें अंदर घुसाते नहीं है, नहीं तो उसमें दबा देने से ना अंदर गुलठी जैसे हो जाता है। तो हम तो इसी तरीके से भरते हैं सत्तू को। और इसी तरीके से हमने सारे सत्तू को प्यार से एकदम भरेंगे, क्योंकि इस मौसम में ना ये खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और आप मानसून में क्या-क्या अपने घर डिश बनाते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ तो लिट्टी चोखा और पकौड़ा जो भी मतलब थोड़ा सा तल भुन करके खाना पसंद करते हैं लोग। अब ये सारे हम सत्तू को भर लिए हैं, थोड़ा सा भी बचा हुआ है उसे हम सेकते भी रहेंगे और भरते भी रहेंगे। इधर मेरा ये तंदूर कुकर जो है ना ये गर्म हो चुका है। अब हम इस पे एक एक करके लगा देंगे। पर इस पे सेकना ना बहुत ही ज़्यादा मतलब आसान भी है और मुश्किल भी है। तो जिसे आता है ना वो तो उसके लिए तो आसान है, जिसे नहीं आता है उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि नीचे से आग जलता है ना तो हाथ पे थोड़ा थोड़ा लगता है। तो आप कभी भी अगर इसमें बना रहे हैं तो थोड़ा सावधानी से बनाएं।
और इसे उलाटना पुलाटना एकदम अनिवार्य है। अच्छे से मतलब थोड़े थोड़े देर में उलाटते रहना है, नहीं तो एक तरफ से जल जाएगा और एक तरफ से कच्चा रह जाएगा, तो इसे मतलब टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो हम तो ज़्यादातर इस पे बना लेते हैं अच्छे से और फ्लेम को मीडियम भी नहीं करते हैं, हाई स्पीड पे ही बनाते हैं, क्योंकि एकदम स्लो कर देंगे ना तो ये लिट्टी मुलायम नहीं होगा, सूख जाएगा। और हाई पे हम सेकते हैं, फटाफट सेक लेते हैं, तो इसे कच्चा भी नहीं होता है और बहुत अच्छा मुलायम भी हो जाता है। तो सारे लिट्टी को हम ये जितना मेरा था ना सब भर करके हम एक एक करके इस पर एडजस्ट कर दिए हैं और सभी को उलाटते जाएंगे और इसे सेकते जाएंगे। फिर थोड़े थोड़े देर पे हम ढक्कन लगा लगा करके सेकेंगे ताकि ये फूल जाएगा। और देखिए सारे लिट्टी ना एकदम बेस्ट फूल गया है और फट गया है। तो आप देख सकते हैं जो फूल जाता है ना वही फटता है, तो इसका मतलब कि वो लिट्टी एकदम परफेक्ट सेक गया है। आपको देख के मुंह में पानी आ जाएगा। मुझे तो जितना भी खाएं हमें मन करता ही रहता है, हमारे यहाँ सभी को काफ़ी पसंद आता है ये। तो हमने सारे लिट्टी को सेक लिए हैं, आप देख सकते हैं इधर मेरा सारा सेक चुका है और उधर चोखा भी मेरा एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है। तो आप भी कभी बनाइए मानसून में इस ऐसे और खाइए, लुक उठाइए, बहुत मज़ा आता है। मानसून में मज़ा आता है ये डिश। तो मेरे यहाँ तो हम डिनर में बनाए थे, अब कब बनाएंगे आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा देसी घी ले लेंगे और लिट्टी को हाथों के बीच में रखेंगे, हथेली के बीच में, और उसे दबा देंगे और घी में डुबा देंगे। तो इस तरीके से कभी ना आप खाइएगा, बहुत मज़ा आता है, एकदम खस्ता जैसे ये लिट्टी हो जाता है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है देसी घी लगा करके। और तो और ये मेरा देसी घी घर का है तो और ज़्यादा टेस्ट देता है। और इसके साथ प्याज, थोड़ा अचार और हरी मिर्च रख लीजिए। तो ये डिनर हम अपने लिए लगाए हैं, क्योंकि इससे पहले हम अपने पति को खाने के लिए दे चुके हैं, वो वीडियो में नहीं है, और खा के वो सोने चले गए हैं और हम इधर थाली अपने लिए लगाए हैं आपको दिखाने के लिए। तो इतना ज़्यादा टेस्टी बना था, तो अगर अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कर कर दीजिएगा। मुझे आपकी सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा और टेस्टी बना है, हम आपको खा कर के दिखा देते हैं। बहुत मज़ा आया था। अगर आपको भी पसंद आएगा तो ज़रूर बनाइएगा और मानसून में आप क्या-क्या बनाते हैं मुझे भी कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय, thank you, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे।